नमस्कार, आप देख रहे हैं Jan Sandesh Times. देश में कट्टरपंथियों द्वारा धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने का आतंक मचा हुआ है। इसमें खासकर ज्यादा टारगेट किए जा रहे हैं हिंदू। ऐसा क्यों कहा जा रहा है वो भी जान लीजिए। पहले रामनवमी और हनुमान जयंती पर पत्थर और आपत्तिजनक सामान फेंक हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंचाया था। इतना कुछ करने के बावजूद जिहादी काबू नहीं आ रहे हैं। बता दें कि इस्लामिक कट्टरपंथियों द्वारा ऐसी हरकत सामने आई है जिसे सुनकर आप भी आग बबूला हो जाएंगे। बताते हैं, बता दें कि मामला दिल्ली के सीलमपुर से सामने आया है, जहां कांवड़ यात्रा के दौरान हिंदू कांवड़ यात्रियों पर मांस के टुकड़े फेंके गए, जिसके बाद कांवड़ियों ने सड़क पर जिहादियों द्वारा हुए पावन यात्रा को भंग करने के लिए विरोध शुरू कार्रवाई की मांग करने लगे। दरअसल पूरी घटना मंगलवार यानी कि 19 जुलाई 2022 शाम करीब 4 बजे की है, जब दिल्ली के सलीमपुर इलाके से निकलते हुए कुछ लोगों ने कांवड़ पर मीट और मांस के टुकड़े फेंके। दिल्ली में मांस फेंक हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंचाई गई। जहां यूपी में कांवड़ियों का फूलों से स्वागत किया गया, वहीं दिल्ली से इस तरह की घटना सामने आई है। घटना के कई वीडियो Social Media पर वायरल हो गए, जिसके बाद हिंदुओं में आक्रोश फैल गया। फिलहाल वही पुलिस ने समझा बुझाकर मामला शांत कराया। मामला तो शांत हो जाएगा, लेकिन पुलिस की इतनी चाक चौबंद के बावजूद भी इस तरह की घटना का सामने आना बेहद निंदनीय है। जानकारी के लिए बता दें कि ये कोई पहला हादसा नहीं है जब धार्मिक भावनाओं का अपमान किया गया हो। इससे पहले भी दिल्ली में रामनवमी और हनुमान जयंती पर उत्पात मचाते देखा जा सकता है लोगों को। कहीं ना कहीं दिल्ली की सरकार पर उनकी सुरक्षा में चूक होने पर सवाल उठते हैं, क्योंकि इस तरह के हादसे हमेशा दिल्ली से ही सामने आते हैं। और एक बार फिर ऐसा ही हादसा सामने आया है, जहां किस तरह से हिंदुओं की भावनाओं को आहत किया गया है। ये समझ में नहीं आता कि लोग कब तक एक दूसरे को बांटने का प्रयास करेंगे, एक दूसरे पर इस तरह से एक दूसरे की धार्मिक भावनाओं को आहत करते रहेंगे।
बोले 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 कैसे कैसे गड़बड़ खंडित हुई है। ये देखिए, ये kejriwal की सरकार और प्रशासन पांच किलोमीटर से लेकर यहाँ तक पांच किलोमीटर तक कोई प्रशासन नहीं है। कावड़ खंडित कर चुके हैं, कावड़ों पे मांस फेंक रहे हैं और जीटी रोड जाम नहीं करने दे रहे। यहाँ तक कोई मीडिया कुछ नहीं आ पाई अभी तक। और kejriwal बैठा बैठा के ताली बजा रहा है उड़े। आओ kejriwal ने बुलाए नीलकंठ से हरिद्वार से जाके कावड़ ले आएगा हेलीकॉप्टर से, ना तो पूरा जीटी रोड जाम करो।
फिलहाल के लिए बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे। वीडियो पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।